हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 40 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये वर्कशीट 13 Ddecember2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet lesson. This is Jody's fawn continue. Answer the following question. How would you feel if you lose your pet? आप कैसा फील करेंगे कि अगर आप अपने पेट को लूज कर देते हैं, मतलब आपसे आपका पेट गुम जाता है, खो जाता है, तब आप कैसा फील करेंगे? Sad, hurt, disappointed, helpless, any other answer. क्या कैसा फील करेंगे? तो देखो सैड भी करेंगे, हर्ट भी, सब जो भी इसमें से आप अपना आंसर चाहते हैं वो यहाँ पे करेक्ट, अ, टिक कर, कर सकते हैं। जैसे कि सैड फील करेंगे कि I feel sad when I lose my pet, ठीक है, इस तरह से आंसर लिख देंगे, या सीधा यहाँ पे सैड लिखना है तो सैड भी लिख सकते हैं, हर्ट लिख सकते हैं, डिसअपॉइंटेड लिख सकते हैं, हेल्पलेस लिख सकते हैं, जैसा भी आपको लगता है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, would you try to find it, how? क्या आप उसे फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे और कैसे करेंगे? तो आइए देखते हैं आंसर। तो देखो किस तरह से लिखेंगे, yes I would try to find out my pet, I will search my pet in the park and in my neighbourhood. कहाँ पे जाएगा? देखो अगर पेट है छोटा होगा कहाँ जाएगा? आपके घर के आसपास कोई पार्क होगा वहाँ पे जाएगा, या आपके पड़ोसियों के घर पे जाएगा। तो यहीं पे मैं फाइंड आउट करूँगी। कैसे लिखेंगे? I would try to find my pet, I will search my pet in the park and in my neighbourhood. ठीक है, अब देखते हैं आज का चैप्टर। तो हम लास्ट में हमने देखा था कि जब, अ, जो जोडी था वो मिलविल के साथ में उन्होंने क्या डिसाइड किया था कि वो उसको ढूंढने जाएंगे। यहाँ तक हमने देखा था कि जोडी के फादर को, अ, एक जो, उम, स्नेक था उसने बाइट कर दिया था और उन्होंने एक दो हिरन को मार कर क्या किया था, उनको बचाया था। लेकिन जोडी इस बात से बहुत परेशान था कि उनका जो ब-, ब-, जो डो का बच्चा है, जो हिरन का बच्चा है, वो वहाँ पर अकेला होगा, इसीलिए वो मिलविल के साथ क्या करता है, वहाँ पर वापस उसको लेने के लिए जाता है। तो इतना हम पहले चैप्टर में देख चुके हैं। अब देखते हैं आगे क्या कहा गया है। Jody gave him over to thought of the fawn. They passed the abundant clearly. देखो क्या कह रहा है कि जोडी जब मिलविल के साथ जाता है तो उसको वो अपनी थॉट से बाहर ही, फोन को बाहर ही नहीं निकाल पाता, वो उसी के बारे में बार बार में सोचता रहता है। He said cut to the north Millville. वो, वो और जो मिलविल है दोनों हॉर्स पर जा रहे होते हैं, तो वो उसको कहता है भी कट लो, नॉर्थ की तरफ थोड़ा कट लो, इस तरफ मोड़ो। It was up here the pa got bitten by a snake and kill the doe and I saw the fawn. तो वो कह रहा है कि यहाँ से आप नॉर्थ पे कट लो, क्योंकि यहीं पे जो पापा था या मतलब जो फादर थे उनको स्नेक ने बाइट किया था और यहीं पे डो को किल किया गया था और मैंने यहीं पे फो-, फोन जो था, जो हिरन का बच्चा था, उसे देखा था। Suddenly Jody was unwilling to have Millville with him. Suddenly Jody के मन में अनविलिंग मतलब फीलिंग होने लगा मिलविल के साथ में जब वो जा रहा था तो वो नहीं चाह रहा था कि मिलविल आगे उसके साथ में जाए। सडनली उसके मन में ऐसी फीलिंग आने लगी।
If the phone was dead और could not be found, he could not have as disappointed seen. अब वो उसके मन में सडनली ऐसी फीलिंग क्यों आने लगी, क्योंकि वो सोचने लगा कि अगर फ़ोन जो है वो डेड होगा या उसे नहीं मिलेगा तो वो जितना डिसअपॉइंटेड है वो उसे मिलविल को अपना फेस इतना डिसअपॉइंटेड फेस अपना नहीं दिखाना चाहता है। And if the phone were, if the phone was there, अगर फ़ोन वहाँ पर होगा, the meeting would be so lovely and so secret that he could not be endure to the share it. अब देखो दोनों ही बातें वो कह रहा है कि अगर वो जो फ़ोन है वो डेड होगा या नहीं मिलेगा, वो जितना डिसअपॉइंटेड है वो अपना इतना डिसअपॉइंटमेंट जो जितना मतलब उदास होगा वो अपना चेहरा उनको दिखाना नहीं चाहता, मतलब इतना उदास दिखाना नहीं चाहता। और सेकंड कह रहा है कि अगर उससे फ़ोन मिल जाता है तो वो जितनी खुशी होगी उसे वो सीक्रेट रखना चाहता है, उस लवली फीलिंग को सीक्रेट रखना चाहता है, वो उससे शेयर नहीं करना चाहता। He said, It is not far now, but the scrub is very thick for a horse. I can make it on foot. अब वो कह रहा है, जो जोड़ी है वो मिलविल से कह रहा है इट इज़ नॉट फॉर, अब वो ज़्यादा दूर नहीं है, बट द स्क्रब, जो स्क्रब जो जहाँ पे वो हॉर्स चल रहा है ना वो क्या है बहुत ज़्यादा थिक है, मोटी है, जिससे कि हॉर्स को चलने में क्या होगी, दिक्कत होगी। I can make it on foot, भाई मैं पैदल चल के उसे ढूंढ लूँगा। But I am afraid to leave you boy. तब मिलविल कहता है कि भाई मैं, मैं तुम्हें अकेला छोड़ते हुए डर रहा हूँ। Suppose you got lost और got bitten by a snake, मतलब सपोज करो कि ऐसा सोचो कि क्या हो सकता है कि तुम्हें क्या कर, तुम गुम जाओ या तुम्हें कोई ब-, जो स्नैक है वो क्या कर ले, बिटन कर ले, खा जाए। I will take care, मैं अपना ध्यान रख लूँगा। It might take me a long time to find the phone, if he is wondered leave me off right here. वो कह रहे हैं कि तुम मेरी चिंता मत करो, आई एम टेक केयर, मुझे यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं जाना, कुछ ही दूर में फ़ोन मिल जाएगा। If he wondered leave me off right here, अब तुम मुझे यहाँ पर छोड़कर जा सकते हो। All right but you take it easy now, कोई बात नहीं मैं चला जाता हूँ। कहता कोई बात नहीं मैं चला जाता हूँ, लेकिन तुम अपना ध्यान रखना। You know north here and the east, क्या तुम, तुम्हें पता है कि नॉर्थ कहाँ पर है, ईस्ट कहाँ पर है, तुम ये सब चीज़ें जानते हो। अब देखो आगे क्या कहते हैं, there and there that tall pine make a bearing, so long so long Melville I obligate. अब वो कह रहा है कि वहाँ पर मतलब वो यूं ही वो चाह रहा था ना कि भाई मिलविल यहाँ से चला जाए किसी ना किसी तरह से, तो वो कहता है कि भाई यहाँ साइड से टॉल पाइन ट्रीज जो है ना वहाँ से बियरिंग करो, सो लॉन्ग बड़े बड़े ट्रीज तुमको दिखेंगे और वहीं से तुम चले जाना। He waited for the sound of the hooves to end then the cut to the right. अब वो वहीं पे खड़ा रहा जब तक वो मिलविल जा रहा था ना, वो कुछ देर तक वहीं पे खड़ा रहा जब तक कि जो हॉर्स थे उसके जो पैरों की आवाज़ थी, हूफ्स जो वो पैरों की आवाज़ होती है टक टक, जब तक कि वो आवाज़ मतलब चली नहीं गई तब तक वो जो जोड़ी था वो वहीं खड़ा रहा। He waited the sound to the hooves to end, जब तक वो साउंड एंड नहीं होगी तब तक तो वो वहीं खड़ा रहा। Then cut to the right, उसके बाद उसने वहाँ से राइट कट ले लिया। अब इसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन हैं जिन्हें हमें सॉल्व करना है, तो आइए देखते हैं इनका आंसर।
तो देखो क्या है question, name the two character in above extract. जो ऊपर पैराग्राफ दिया गया है उसके अंदर दो कैरेक्टर्स हैं, उनके आपको नाम लिखने हैं। तो क्या नाम होगा, जोडी एंड मिलविल। दो लोग ये आपस में ही बात कर रहे थे। सेकंड देखो, Millville was afraid to leave Jody alone because he was scared. Millville जो था वो जोडी को अकेले छोड़ने से डर रहा था। बिकॉज वो क्यों डरा हुआ था, because if Jody got lost, या तो क्या होगा, जोडी जो है वो लॉस्ट हो जाएगा, गुम जाएगा, एंड और got bitten by a snake, और स्नेक के द्वारा क्या किया जा सकता है, बीटन किया जा सकता है। इन दोनों बातों से जो जो, जो मिलविल है वो डर रहा था। Question number 3, Jody did not want Millville to come with him because two reason. Two reason कहे थे ना उसने, वो भाई इतनी खुशी भी उसके साथ शेयर नहीं करना चाहता था और इतना वो अगर डिसअपॉइंटेड हुआ तो भी वो उसके साथ में शेयर नहीं करना चाहता था। If the phone was dead और could not be found, he could not have his disappointed scene. वो उसको ये नहीं दिखाना चाहता था, डिसअपॉइंटेड सीन नहीं दिखाना चाहता था अगर फोन क्या होता है, डेड होता है। सेकंड देखो क्या कहा है, if the phone was the, if the phone was there the meeting would be so lovely and secret. जो मीटिंग होगी वो कैसी होगी, so lovely and secret, he could not be share it, वो उसके साथ में शेयर नहीं करना चाहता था। क्वेश्चन नंबर डी देखिए, what act as a compass in the forest. उसने एज ए कंपास मतलब कि हम डायरेक्शन देखने के लिए लेते हैं, तो उसने क्या लिया था, टॉल पाइन ट्री जो थी ना उनको उन्होंने एज ए कंपास लिया था, भाई जहाँ पे आपको टॉल पाइन ट्री मिलेगा आप वहाँ पे उस डायरेक्शन में चले जाना, तो क्या आ जाएगा, the tall pine tree. Question number E देखिए, find a word from the above extract which mean not wanted to do something. मतलब कुछ ऐसा जो करना नहीं चाहता था, तो यहाँ पे जोड़ी था वो नहीं लेके जाना चाहता ना उसे मिलविल को अपने साथ में आगे, तो क्या था, अनविलिंग, अनविलिंग यहाँ पे आ जाएगा। तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर को ज़रूर चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.